नमस्कार दोस्तों, MD Smart Classes YouTube चेनल में एक बार फिराब का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, READ 2022 को लेकर बड़ी अपडेट आ रही है। और ओनलाइन चालान जनरेट करने की जो 1.5 थी, वो 19 महीं थी। कहीं ये बेर्थव चालान जनरेट करने के बावजूद भी आविजन नहीं कर पाए। इसी को लेकर हाइ याच्चिगा दायर की गई थी। याचिका भगवती सर्माव अन्य की याचिका थी उसका हाइपोट ने यह आदेश देए तो यहां इस वीडिया में पूरी जानकरी देखते इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली वाल विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब करने में और पासमें बैल आकन को प्रे सकेंगे अब बैरती याचिका करताओं को हाइकोट ने फोरम बने की दी अनुमती जस्टिस इंद्र जीत सिंग की आदालत ने दिया आदेश साथ ही अदालत ने प्रमुख शिक्षा सचिल निदेशक प्राणबिक शिक्षा सचिल रीड समन्यवाए माद्दि में शिक्षा और चे मांगा जबाब भी भगवति सर्मा अन्य की याचिका पर दिया आदेश याचिका करता है कि और चे आधिवक्ता राम प्रताप सैनिने की पहरी हमने इसको हाइकोट की जो ओफिसल वेबसाइट है उसके हमने सर्च गया तो यहाँ पर हमें हाइकोट की जैपुर बैं सब्सक्राइट ही वो आज हो गई और नेक्स सुनवाई भी आज ही याणि कि यह देट आज ही दे रखिए यह जो केस है वो है फो रेडिविशन नोटिस नोद इस्वीड कोरम 15 सुने तरवे सिंगल वेंज का केस है और कोजलिश्ट सप्लिमेंटरी केस है इसके जो पितिशनर एडवकेट है पितिशनर है भगवती सर्मा डॉटर ऑफ अर्जुलाल सर्मा एडवकेट है राम प्रताप सेनि रेश्कॉंडेड और एडवकेट स्टेट ऑप राजस्तान डेरेक्टर प्राइमरी एज्युकेशन कोडिनेंटर राजस्तान एलिजिविलिटिप for teacher read 2021 और coordinate read 2022 इनको respondent बनाया है वही जो केस नम्मर यहां पर नीचे सम मैटर है तो दूसरा केस भी यह दे रखा है इसके बाद यहां पर दे रखा story of case hearing 25 तरीक को सुनवाई हुई for admission phrase with stay कि अभी तक इसका दोस्तों नहीं आए और आज राज तक शैद अफ्लोड हो जाएगा जज्जमेंट की हाई कोट ने क्या आदेस दिया है यह सारी डिटेंस आज के इस वीडियो में है तो रिट अब बेर्थी जो आविजन करने से बंचित रहे गए उनको एक और मोहका पर नहीं आ चाता है तब तक आप वेट कीजिएगे उसके बाद माध्य मिशिक्ष अबोड और रीट कार्याल है उसके लिए अलग से विध्यप्ति जारी करेगा तो धन्यवाद दोस्तों आज के इस वीडियो में इतने ही जानकरी आपका जानकरी कैसे लगी वीडियो को ल मिलते हैं अंगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार जै हिंदी